No doubt HDFC bank Bharat का सबसे टॉप क्लास बैंकों में से आता है। अगर आप इस बैंक के अंदर अपना एक zero balance account open करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है। यहाँ पे मैं आपको इस बैंक के अंदर zero balance account opening करने का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूँ। साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊँ कि इस अकाउंट में आपको क्या क्या बेनिफिट फीचर्स देखने को मिल जाएंगे, क्या आपको 2024 के अंदर इस अकाउंट को ओपन करना भी चाहिए या फिर नहीं, तो कंप्लीट डिटेल बताऊंगा। इसलिए आपको इस वीडियो को कंप्लीट वॉच करना है। कुछ भी पूछना चाहते तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, दो घंटे के अंदर आपको रिप्लाई मिल जाएगा। तो दोस्तों अभी मैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुका हूं और स्क्रीन पर आप देख सकते हैं open zero balance saving account, इस तरीके से ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पे हमने HDFC bank की ही ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन किया हुआ है। थोड़ा सा पेज को ऊपर की स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको B S B D A open basic bank deposit account की फैसिलिटी देखने को मिल जाएगी, जिसमें बताया गया कि यहाँ पे आपको अवेलेबल सेफ डिपॉजिट लॉकर की सुविधा देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे आपको फ्री पासबुक की सुविधा भी देखने को मिल जाएगी। इसके अलावा कोई भी एक इंडिविजुअल व्यक्ति इस अकाउंट को आसानी से ओपन कर सकता है। यहाँ पे आपको कैश डिपॉजिट की सुविधा देखने को मिल जाएगी। आप अपने नज़दीकी ब्रांच से इसमें पैसे जमा कर सकते हैं या फिर आप एटीएम की सहायता से भी आप यहाँ पे पैसे जमा कर पाएंगे। यहाँ पे आपको रुपये का जो कार्ड है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। गाइज अगर आप इस अकाउंट को ओपन करते हैं तो यहाँ पे एक छोटी सी लिमिटेशंस देखने को मिल जाएगी। महीने में आप सिर्फ चार ट्रांजैक्शन यहाँ पे कर पाएंगे, जिसमें कि बताइए कि कैश विड्रॉल करने के लिए आप branch, ATM, NEFT, RTGS, branch, online, IMPS या फिर फंड ट्रांसफर जैसी सुविधाओं का इस्तेमाल कर सकते हैं। Internet debit, standing instructions, EMI, post transactions, इन सभी की सहायता से आप सिर्फ चार ट्रांजैक्शन महीने में कर पाएंगे। ये एक छोटी सी लिमिटेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। 25 पेजेस की यहाँ पे आपको चेकबुक की सुविधा भी देखने को मिल जाएगी। लाइफ टाइम अगर आप बिल पेमेंट करना चाहते हैं, इलेक्ट्रिसिटी बिल पेमेंट करना चाहते हैं, रिचार्ज करना चाहते हैं, तो ऐसे में इस अकाउंट का इस्तेमाल किया जा सकता है। साथ ही साथ अगर आप ईमेल स्टेटमेंट चाहते हैं अपनी ईमेल आईडी पर, तो वो भी सुविधा भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ आपको नेट बैंकिंग, फ़ोन बैंकिंग और मोबाइल बैंकिंग जैसी सभी सुविधाएं देखने को मिल जाएगी, जिसकी सहायता से आप अपने अकाउंट का बैलेंस चेक कर सकते हैं। तो मैंने जैसे कि आपको बताया था कि यहाँ पे zero balance account की तो सुविधा देखने को मिल रही है, लेकिन यहाँ पे एक छोटी सी लिमिटेशंस यहाँ पे आपने देखा, जिसमें कि आपको सिर्फ चार ट्रांजैक्शन है। आप गूगल पे, फ़ोन पे, अमेजोन पे या फिर किसी भी तरीके से पैसे भेजना चाहते हैं तो सिर्फ चार ट्रांजैक्शन कर पाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि इसके अल्टरनेटिव कौन सा बेस्ट अकाउंट हो सकता है। गाइज अगर आप HDFC bank के अंदर अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं ना, तो ऐसे में आपको नीचे की तरफ आपको रेगुलर सेविंग अकाउंट देखने को मिल जाएगा, जिसमें कि आपको इंश्योरेंस की सुविधा भी देखने को मिल जाएगी, डेबिट कार्ड की सुविधा भी देखने को मिल जाएगी। एनुअल मेंटेनेंस चार्ज यहाँ पे फर्स्ट ईयर बिल्कुल आपको किसी भी तरह का कोई भी नहीं देना होता। साथ ही साथ यहाँ पे आपको सेफ डिपॉजिट लॉकर सुविधा भी देखने को मिल जाएगी और सुपर सेवर फैसिलिटीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। तो इन सभी सुविधाओं से लेस ये अकाउंट होने वाला है, जिसका नाम है रेगुलर सेविंग अकाउंट। यहाँ पे आपको कुछ मिनिमम बैलेंस है वो मेंटेन करना होगा और फर्स्ट ईयर तो गाइस यहाँ पे बोल रहा है कि आपको किसी भी तरह का बैलेंस यहाँ पे नहीं रखना होता, तो बेझिझक आप इस अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। अकाउंट को ओपन करने के लिए यहीं पे आपको ओपन इंस्टेंटली करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे कुछ प्रोसेसिंग होना स्टार्ट हो जाती है। जैसी प्रोसेसिंग कंप्लीट होती है तो इसके बाद आपको इस पेज पर रिडायरेक्ट किया जाएगा। यहाँ पे कुछ स्टेप्स है जिनको आपको कंप्लीट करना होगा। अपनी केवाईसी यहाँ पे कंप्लीट करनी होगी, कॉन्टैक्ट डिटेल है वो आपको यहाँ पे डालनी होगी, अपनी प्रोफाइल डिटेल यहाँ पे एंटर करनी होगी, जो बेसिक बेसिक डिटेल है उन सभी को यहाँ पे आपको एंटर करना होगा और इस एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करना होगा। सबसे पहले आप अपना मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको दर्ज कर लेना है। इसके बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ है वो आप यहाँ पे चूज़ कर लेंगे, जो कि आपके आधार कार्ड पर होना चाहिए। तो ये दोनों डिटेल आप यहाँ पे एंटर कर लेंगे। जैसे आप अपना डेट ऑफ बर्थ चूज़ कर लेते हैं, अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लेते हैं, नीचे की तरफ आपको स्टार्ट नाउ करके एक सेक्शन देखने को मिल जाता है। तो जस्ट आपको स्टार्ट नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे आप स्टार्ट नाउ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपकी डिटेल है वो वेरीफाई की जाएगी, कुछ प्रोसेसिंग होगी। अब यहाँ पे आपको टाइटल से मिस्टर, मिस या मिसेस यहाँ पे कोई भी एक ऑप्शन को चूज़ कर लेना है और जो भी आपका नाम है आपके आधार कार्ड पे वो नाम यहाँ पे आप एंटर करेंगे और इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। आपकी आइडेंटिफिकेशन डिटेल को वेरीफाई करने के लिए आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा छः अंकों का। उस ओटीपी को यहाँ पे आप दर्ज करेंगे और इसके बाद आपको सबमिट ओटीपी वाले सेक्शन पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पे वेरिफिकेशन होना स्टार्ट हो जाती है। यहाँ पे इस अकाउंट को ओपन करने के लिए आपको ब्रांच में जाने की भी आवश्यकता नहीं होती। अगर आपके पास में आधार कार्ड है तो उसकी सहायता से इस अकाउंट को आसानी से क्रिएट किया जा सकता है। अगर आपके पास में आधार कार्ड नहीं है तो ऐसे में आप अन्य डॉक्यूमेंट की सहायता से भी केवाईसी कर सकते हैं, जिसके लिए आप ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी या फिर पासपोर्ट का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। अगर आप डीबीटी सुविधा लेना चाहते तो आप इस वाले ऑप्शन को ऑन कर देंगे, यदि आप नहीं लेना चाहते तो इसको बंद ही रहने देंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको I agree करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, I agree वाले बटन पर क्लिक करेंगे, इस टर्म्स ऑफ कंडीशन इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और नीचे की तरफ कंटिन्यू करके एक बटन देखने को मिलेगा, कंटिन्यू वाले बटन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको आधार पेज पर रिडायरेक्ट किया जाएगा। जैसे ही आप इस पेज पर रिडायरेक्ट किए जाएंगे, यहाँ पे आप आधार कार्ड नंबर की सहायता से वेरिफिकेशन कंप्लीट कर सकते हैं या फिर वर्चुअल आईडी की सहायता से भी यहाँ पे इस प्रोसेस को कंप्लीट किया जा सकता है। यहाँ पे आपको अपना बारह अंकों का जो आधार कार्ड नंबर है उसे आप यहाँ पे सबमिट करेंगे, ये टर्म्स ऑफ कंडीशन इस चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे और गेट ओटीपी वाले सेक्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप गेट ओटीपी वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आपकी जो डिटेल है वो ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगी आधार ओटीपी की सहायता से और यहाँ पे आपका जो एड्रेस है वो डिटेल यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ यहाँ पे इस अकाउंट में अंदर आपको डेबिट कार्ड हो गया, चेकबुक हो गया, लोन ऑफर हो गया, क्रेडिट कार्ड हो गया, ये सभी सुविधाएं भी देखने को मिल जाएगी। इस अकाउंट को आप वीडियो केवाईसी के माध्यम से मात्र कुछ ही मिनटों के अंदर आप एक्टिवेट कर पाएंगे। यहाँ पे जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है इन सभी को एक बार रीड कर लेंगे। यहाँ पे केवाईसी करने के लिए बोला गया है कि आपकी जो लाइटिंग कंडीशन है वो अच्छी होनी चाहिए, आपके पास में पैन कार्ड, आधार कार्ड होना चाहिए, इसके अलावा वाइट पेपर होना चाहिए जिसपे आपको लाइव सिग्नेचर करके दिखाने होंगे। जैसे आप ये डिटेल को वेरीफाई कर लेते हैं, नेक्स्ट पेज पर रिडायरेक्ट किए जाएंगे। यहाँ पे आपका अकाउंट नंबर देखने को मिल जाएगा, कस्टमर आईडी देखने को मिल जाएगी, आईएफएससी कोड देखने को मिल जाएगा। तो ये सभी डिटेल यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगी। बस आपको अब इस अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट करनी को थोड़ा सा पेज को नीचे और स्क्रॉल करेंगे, स्टार्ट वीडियो केवाईसी करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो जस्ट आपको इस वाले सेक्शन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस वाले सेक्शन पर क्लिक करेंगे तो इसके बाद एक एग्जीक्यूटिव है HDFC bank का, वो आपके साथ जुड़ जाएगा और आपसे कुछ बेसिक बेसिक डिटेल आपसे पूछी जाएगी, जैसे कि आपसे आपका पैन कार्ड नंबर पूछा जा सकता है, जो ओटीपी आएगा उस ओटीपी के लिए आपसे पूछा जा सकता है, आपको लाइव यहाँ पे सिग्नेचर करके दिखाने होंगे, पैन कार्ड का एक फ़ोटो यहाँ पे आपको लाइव कैप्चर करवाना होगा, आपका एक फ़ोटो भी यहाँ पे लाइव कैप्चर किया जाएगा। जैसे आपकी डिटेल यहाँ पे वेरीफाई हो जाती है तो then यहाँ पे आपकी अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी। जैसे आपके अकाउंट की केवाईसी कंप्लीट हो जाएगी तो आपको एसएमएस और ईमेल के माध्यम से इसके बारे में बता दिया जाएगा। आपका अकाउंट को एक्टिवेट होने में 24 से 48 घंटे का टाइम लगता है और 6 से 7 दिन बाद जो भी आपका एड्रेस होगा वहाँ पे डेबिट कार्ड और चेकबुक बाय पोस्ट आपके एड्रेस पर भेज दी जाती है। दोस्तों अब बात कर लेते हैं 2024 के अंदर अगर आप अपना जीरो बैलेंस अकाउंट ओपन करते हैं HDFC bank के अंदर तो ऐसे में इस अकाउंट को ओपन करना कैसा रहेगा। तो गाइस सबसे पहली बात तो यहाँ पे आपको सिर्फ चार ट्रांजैक्शन देखने को मिलेगी, चाहे आप एटीएम की सहायता से पैसे विड्रॉल कर रहे हो, आप अपने नज़दीकी ब्रांच में जाके पैसे विड्रॉल कर रहे हैं, गूगल पे, फ़ोन पे या फिर अमेज़न पे या फिर व्हाट्सएप बैंकिंग की सहायता से ही क्यों ना आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो। इसके अलावा अगर आप यहाँ पे एटीएम की सहायता से पैसे विड्रॉल कर रहे हैं, कैश की सहायता से पैसे विड्रॉल कर रहे हैं, आरटीजीएस एनईएफटी की सहायता से अगर आप पैसे विड्रॉल कर रहे हैं तो सिर्फ महीने में चार ही ट्रांजैक्शन मिलेगी, इससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन नहीं देखने को मिलेगी। अगर आप इससे ज़्यादा की ट्रांजैक्शन करेंगे तो ऐसे में आपको चार्ज देना होगा। गाइज आप अगर HDFC bank के अंदर अकाउंट ओपन करना चाहते हैं वर्तमान समय में तो ऐसे में आप रेगुलर सेविंग अकाउंट की ओर जा सकते हैं या फिर पेज ऐप अकाउंट की ओर जा सकते हैं। अगर आप पेज ऐप अकाउंट के ऊपर वीडियो चाहते हैं कि कैसे हम पेज ऐप अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, जिसमें कि आपको दो हज़ार पाँच सौ रुपये तक ही मिनिमम बैलेंस रखना होता है, अगर आप उस अकाउंट को ओपन करना चाहते हैं HDFC bank के अंदर तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा, नेक्स्ट वीडियो हम उस अकाउंट के ऊपर भी बना देंगे। तो गाइस कैसी लगी आज की ये वीडियो नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए।